हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद आप सभी को। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जो जेपीएससी का जो वैकेंसी है वो 2024 में बहुत जल्द ही आने वाली है और यह टोटल जो आपका देख पा रहे हैं कि तीन सौ उनचास पोस्ट पर यह वैकेंसी आने वाली है। इसमें देखेंगे कि 2024 में जो वैकेंसी तीन सौ उनचास पोस्ट पर आने वाले है, ये सभी ग्रेजुएशन पास जितने भी कैंडिडेट है वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जितने भी जेपीएससी की तैयारी कर रहे हैं वो सभी कैंडिडेट के लिए एक बहुत बड़ा मौका यहाँ आने वाला है। और बहुत ही बड़ा खुशखबरी है कि जितने भी कई वर्षों से ये इस तैयारी पे लगे हुए हैं, जेपीएससी की तैयारी में लगे हुए हैं, वो सभी के लिए एक सुनहरा मौका यहाँ बहुत जल्द 2024 में आने वाली है। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि तीन सौ उनचास पोस्ट है, वैकेंसी है। इसमें और देखेंगे कि किस विभाग में कितना वैकेंसी निकाली गई है, इसके बारे में भी जानेंगे। यानी पूरी तरह से यहाँ पूरी जानकारियाँ आपके बीच यहाँ ला करके रखेंगे कि एक बहुत दिनों के बाद ये वैकेंसी आने वाली है। तो आइए इसके बारे में पूरा हम डिटेल पूरी तरह से यहाँ देखेंगे। यहाँ तो यहाँ देखिए, यहाँ यहाँ लिखा गया है कि कार्मिक ने नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने के लिए भेजी अधियाचना, यानी कार्मिक विभाग द्वारा जो नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करने के लिए अधियाचना भेज दिया गया है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो टोटल है तीन सौ उनचास पदों पर यह भर्ती के लिए जेपीएससी आयोजित करेगी सिविल सेवा परीक्षा, यानी दो सौ उनचास, तीन सौ उनचास पदों पर यह वैकेंसी बहुत जल्द ही आने वाली है सिविल सेवा परीक्षा यानी जेपीएससी का। और यहाँ लिखा गया है कि झारखंड लोक सेवा आयोग यानी जेपीएससी, यहाँ आप देख पा रहे हैं कि जेपीएससी की अगली संयुक्त सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित करने का रास्ता साफ हो गया है। और कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग ने जेपीएससी की नियुक्ति की प्रक्रिया तत्काल शुरू करने के लिए शुक्रवार को अधियाचना भेज दी गई है, यानी इसका जो अधियाचना भेज दिया गया है। और यहाँ लिखा गया है कि इस अधियाचना में कुल तीन सौ उनचास पदों पदों की रिक्तियाँ दिखाई गई है, यानी टोटल जो है तीन सौ उनचास पदों की रिक्तियाँ दिखाई गई है। तो इससे यह साफ प्रतीत होता है कि तीन सौ उनचास पदों पर यह वैकेंसी यहाँ पर आएगी। और यहाँ लिखा गया है कि ये रिक्तियाँ वर्ष 2021-2022 की रिक्तियों को जोड़ कर दिया कर दिया गया है। इससे पहले 2020 तक जो रिक्तियों के लिए जेपीएससी द्वारा दसवीं संयुक्त सिविल प्रतियोगिता परीक्षा जो है आपका आयोजित किया जा चुका है 2020 में। अभी यहाँ लिखा गया है कि कुल तीन सौ उनचास पदों पर भर्ती के लिए जेपीएससी को भेजी गई अधियाचना में सबसे अधिक राज्य प्रशासनिक यानी सबसे ज़्यादा किस में वैकेंसी निकाले गए, सबसे ज़्यादा जो है वो राज्य प्रशासनिक में आपका 207 वैकेंसी यहाँ पर आएगी। और दूसरी बात है कि वित्त सेवा के लिए आपका तिरसठ वैकेंसी और राज्य पुलिस सेवा के लिए आपका 35 पद पर यह वैकेंसी यहाँ आने वाली है। इसके अलावा जो है सहकारिता सेवा, सूचना सेवा व अन्य सेवाओं के लिए 44 पद पर ये यहाँ वैकेंसी आने वाली है। और बहुत बड़ा यहाँ पर खुशखबरी आप सभी के लिए है कि सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपका जो है वो राज्य प्रशासनिक सेवा में सबसे ज़्यादा ये पद पर यहाँ वैकेंसी आने वाली है।
और इसमें लिखा गया है कि गौरतलब है कि परीक्षा संचालन नियमावली में संशोधन को लेकर JPSC की संयुक्त सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षा लंबित थी। यानी क्या था इसमें कि नियमावली को लेकर के नियम, नियमों में कुछ संशोधन किया जाना था, जिसके कारण से इतना विलंब हुआ ये नोटिफिकेशन आने में, इस वैकेंसी को आने में। ये पूरी तरह से अब जो है वो आ, ये आ, नोटि जो आपका नियमावली है वो कंप्लीट हो चुका है और बहुत जल्द ही आप लोगों के बीच ये वैकेंसी यहाँ पर यहाँ देखने को मिलेगा। और यहाँ लिखा है कि 16 दिसंबर को कैबिनेट ने नियमावली में संशोधन पर अपनी स्वीकृति दे दी है। यानी 16 दिसंबर को ही JPSC का जो जितने भी नियमावली है उसमें कैबिनेट के द्वारा ये संशोधन को स्वीकृति दे दिया है। और सूत्रों का कहना है कि JPSC को विज्ञापन निकालने में अभी कम से कम एक महीने का वक्त और लगेगा। एक महीने, ये 16 दिसंबर का बात है, तो यहाँ देख पा रहे हैं कि जनवरी में आपका ये नोटिफिकेशन आ ही जाएगा, क्योंकि एक महीना का यहाँ टाइम दे दिया गया है कि एक महीना के अंदर इस जो वैकेंसी है वो उसको निकाली जाएगी। तो ये फाइनल है कि ये जनवरी में आपका जो JPSC का वैकेंसी है वो आएगा ही, और ये बहुत जल्द ही पूरी तरह से साफ तरीके से यहाँ लगता है कि ये कंप्लीट करवाया जाएगा। तो एक बहुत बड़ा खुशखबरी जितने भी कैंडिडेट है JPSC की तैयारी कर रहे हैं वो सभी को लिए। तो आइए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।